Hello everyone, I am Dhananjay Vajpayee और आज मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं DSSSB junior clerk की cut-off के बारे में। जैसा आप सभी को पता है कि इस पोस्ट का जो पोस्ट कोड है वो आपका 13/20 है और इसका जो एग्ज़ाम हुआ था वो 9 नवंबर से 17 नवंबर 2021 के बीच में हुआ था। और जितने भी कैंडिडेट्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने एग्ज़ाम्स को अटेंड किया था। और कहीं ना कहीं हर कैंडिडेट्स के मन में आता है कि यार इस एग्ज़ाम की cut-off क्या रहेगी। तो आज मैं आपको वही एक्सपेक्टेड cut-off बताने जा रहा हूं कि अगर आपका मार्क्स अगर इनके ऊपर है तो आप जो अब नेक्स्ट आपका जो Typing टेस्ट है उसके लिए आप पूरे तरीके से जुट के लग जाइए, क्योंकि अगर आपने Typing टेस्ट नहीं निकाला तो आप पूरी तरीके से एग्ज़ाम से बाहर हो जाएंगे। तो मैं आपको जो एक्सपेक्टेड cut-off है वो मैं आपको बताऊंगा, जिससे के ऊपर अगर आपके मार्क्स है तो आप पूरी अपना 100% Typing में दे के तैयारी करिए, क्योंकि कई बार मोस्टली केसेस में बच्चे देखा गया है कि Typing टेस्ट में ही फेल हो जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं हम, देखिए आपको जो cut-off के साथ साथ आपको एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी लाने होते हैं। अगर आपके मार्क्स मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के नीचे है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आप बाहर हो जाएंगे। तो बात करते हैं हम जनरल कैटेगरी के लिए, तो क्वालिफाइंग मार्क्स 42% होने चाहिए। 42% मतलब जनरल के लिए आपका 84, आपका OBC के लिए आपका हो गया 74, SC ST के लिए हो गया 64 और एक्स सर्विसमैन के लिए हो गया 60। आपकी जो भी cut-off जाती है तो आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स ओवरऑल 200 में आपको सब्जेक्ट वाइज नहीं लेकिन टोटल में आपको ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाने ही होते हैं। अगर आपको जो आपका नेक्स्ट जो Typing टेस्ट का है अगर उसमें आपको सेलेक्ट होना है। अब हम बात करते हैं कि हमारा जो एक्सपेक्टेड cut-off है वो क्या होगा। देखिए 200 नंबर का एग्जाम्स था, इसमें यूआर कैंडिडेट मतलब ओपन कैटेगरी में अगर आपके जो मार्क्स है वो 138 से ऊपर हैं तो आप पूरी तरीके से सेफ है, आप Typing टेस्ट के लिए लग जाएंगे। यही बात करते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी की 127 आपकी जो एक्सपेक्टेड cut-off है, इसके ऊपर जितने भी ओबीसी के हैं वो तैयारी में पूरी तरीके से लग जाएँ। बात करते हैं हम एससी कैटेगरी की, तो एससी के आपकी 128। अब हम भाई ये कहते हैं कि एससी की क्यों cut-off जो है वो ओबीसी से बढ़ गई, वो इस वजह से बढ़ गई क्योंकि एससी कैटेगरी में जो वैकेंसी है वो कम है। ये इसी कारण से एससी कैटेगरी की जो cut-off है उसमें थोड़ा सा स्लाइटली जो जंप है वो देखने को मिल सकता है। बात करते हैं हम एसटी की, तो एसटी की आपकी 105 आपकी cut-off जा सकती है। आपकी PH की बात करते हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड की आपकी, तो उसमें क्या है कि आपका 67 cut-off जा सकती है और नेक्स्ट आपकी इसमें भी आपका 62 के आसपास cut-off जा सकती है। तो ये जो मैंने cut-off बताई है जूनियर क्लर्क की cut-off है। अगर इनके इसके ऊपर अगर आपके मार्क्स हैं तो आप पूरी तरीके से सेफ है। आप पूरा अपना फोकस Typing test पे दीजिए, जिससे Typing test आपका निकल जाए, क्योंकि मोस्टली केसेस में आपका जो Typing test होता है उससे कई सारे लोग बाहर हो जाते हैं। तो आप उस पर फोकस करिए। और बाकी इसके अलावा जो भी आपको जानकारी इससे रिलेटेड आएगी Typing result की, एडमिट कार्ड की, मैं इस चैनल पर प्रोवाइड करता रहूँगा। तो make sure subscribe this channel and don't forget to press the bell icon. अगर आपने बेल आइकन दबाया तो आपको नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते ही रहेंगे। तो all the best for your next exam and also result. Thank.